Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज फिर present है आपके बीच analogy test के ही प्रश्नों को लेकर के। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वह analogy test type 4 का लास्ट वीडियो है। फ्रेंड्स, इससे पहले हमने analogy test का बहुत सारा वीडियो अपलोड कर चुका है, यानी कहने का मतलब analogy test का टाइप 1, टाइप 2 और आज जो है वह Type-4 का लास्ट वीडियो। उसके बाद हम Type-5 लेकर आपके बीच आएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरे वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना समय गवाए आज का वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 49 आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न है कि A ratio 2655 proportion 3542 ratio B. Friends, कहने का मतलब है कि इस तरह के जो प्रश्न था वो इससे पहले भी कुछ प्रश्न दिया था जो कि हमने इससे पहले वाला वीडियो में आपको बताया। अगर आप वीडियो देखेंगे तो आप समझ रहे होंगे किस तरह से इस तरह के प्रश्नों को सॉल्व किया था। फ्रेंड्स, पहले जो आपको प्रश्न दिया जाता था उसमें आपको बस एक ऑप्शन कहीं पर खाली करके दिया जाता था, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपको दो जगह खाली दिया, यानी ए जो देख रहे हैं ये भी खाली जगह है और बी जो देख रहे हैं ये भी खाली जगह है। तो फ्रेंड्स, आप तो समझ रहे हैं कि इस तरह के प्रश्नों को किस तरह से सॉल्व किया जाता है, क्योंकि आपने बहुत सारा प्रश्न बना चुका है और आज का जो वीडियो है वह analogy test type 4 का लास्ट वीडियो होने वाला है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम करते ही हैं कि यहाँ पर ऑप्शन को देख करके दोनों ऑप्शन को फील करते, भरते हैं और तब रिलेशन को मिलाने का कोशिश करते हैं। यानी कहने का मतलब जो रिलेशन इसके बीच और इसके बीच होगा सेम वही रिलेशन आपको इसके और इसके बीच होना चाहिए। अगर इस ऑप्शन में से हम चारों को रखते हैं जिसमें भी आपको ऑप्शन मिल, मतलब उस तरह का रिलेशन मिल जाता है, वही आपका आंसर होता है। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट आंसर पर ही चलते हैं, क्योंकि अगर हम सबको बारी बारी से देखेंगे तो हमें टाइम लगेगा। हम आपको आंसर से ही समझाने का कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका आंसर ऑप्शन 4 होगा। अब किस तरह से आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन 4 होगा तो ध्यान से देखें कि ए की जगह पर आपको सत्रह चौबीस यानी सत्रह सौ चौबीस रखना पड़ेगा, ए की जगह पर 1724 रखना पड़ेगा और बी के जगह पर आपको 4473 रखना पड़ेगा। बी के जगह पर क्या रखना पड़ेगा, 4473। यानी ये जो नंबर है यहाँ पर पूरा सूटेबल यानी सूट बैठता है। इस दोनों के बीच रिलेशन देखते हैं तो हमें सेम दिखाई देता है, वही रिलेशन इसके और इसके बीच भी है। हमने आंसर पर इसलिए चला है क्योंकि मतलब डायरेक्ट आपको आंसर सही प्रश्नों को समझाने का कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ये टाइम ज़्यादा लग जाता है, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है और आप अगर ऑप्शन आंसर देखकर ही समझ जाते तो उतना ही काफ़ी आपके सामने अगर प्रश्न आएगा तो आप उसको उसे छोड़ेंगे नहीं। फ्रेंड्स, यहाँ पर देख रहे हैं कि जो 1724 है तो यहाँ पर आप किस तरह से 2655 लिखा होगा कोई ना कोई तो रिलेशन इस दोनों के बीच होगा ही, और वही रिलेशन इसके और इसके बीच भी होगा, तब ना ये जो ऑप्शन फोर यहाँ पर आंसर हुआ है। तो यहाँ पर रिलेशन ये है कि सत्रह चौबीस में आप देखेंगे तो यहाँ पर नौ तीन एक यानी इतना को जब ऐड किया गया है तब आया है छब्बीस पचपन। सेम उसी तरह से यहाँ पर ये जो पैंतीस बयालीस है, जिस तरह से इसमें नौ सौ इकतीस ऐड मतलब जोड़ने के बाद छब्बीस पचपन आया है, यहाँ पर भी देखेंगे ये जो पैंतीस चालीस है इसमें प्लस नौ सौ इकतीस किया जाए तब जा करके चौवालीस तिहत्तर आता है। यानी कहने का मतलब ये जो यहाँ पर नंबर है इसमें अगर 931 जोड़ते हैं तो इतना आता है, फिर यहाँ पर इसमें अगर 931 जोड़ते हैं तो इतना आता है, यानी इस तरह से ये प्रूव हो चुका है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन फोर होगा। रिलेशन आपको दिख गया, ऑप्शन यहाँ पर आंसर आंसर ऑप्शन फोर होगा। प्रश्न संख्या पचास आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न है ए रेशियो भद्दा प्रोपोर्शन शांति रेशियो बी। फ्रेंड्स यह भी प्रश्न सेम उसके जैसा ही, लेकिन वहां पर आपको नंबर लिख कर दिया गया था, यहाँ पर शब्द लिख कर दिया, यानी शब्द का अर्थ समझे, उसके बाद फिर यहाँ पर चारों ऑप्शन को देख करके अपना आंसर निकाले। फ्रेंड्स इस तरह के प्रश्न को सॉल्व करने का तरीका आपको पता होगा, क्योंकि यहाँ पर दो ऑप्शन छोड़ा है तो उस ऑप्शन को आप देखकर आसान मतलब चारों ऑप्शन को बारी बारी उसमें पुट करेंगे तो आपको कोई ना कोई ये ऑप्शन यहाँ पर होगा जो इस दोनों के बीच रिलेशन और इस दोनों के रिलेशन आपको सेम नजर आएगा, और वो जो सेम नजर आएगा वही आपका आंसर होगा। फ्रेंड्स यहाँ पर देख रहे हैं कि ए पहला दिया है ए में सुंदर, यानी ए जो आप देख रहे हैं ये खाली जगह है और बी देख रहे हैं ये भी खाली जगह है, इस और ये ऑप्शन में सब जगह ए बी का मतलब शब्द दिया हुआ है, यानी किसको इस दोनों जगह पर रखे कि मतलब ये analogy के रूल पर मतलब आ जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर पहला हम रखते हैं सुंदर, तो यहाँ पर सुंदर भद्दा, सुंदर भद्दा, बी के जगह पर युद्ध है तो शांति युद्ध, सुंदर भद्दा शांति युद्ध, सुंदर भद्दा शांति युद्ध। दूसरा देखिए ये है सहकारी संस्था, सहकारी संस्था भद्दा, उसके बाद हड़ताल यानी शांति हड़ताल, इसमें तो कोई रिलेशन ही नहीं है। तीन में देखते हैं मित्रता, तो मित्रता भद्दा शांति शोर, मित्रता इसमें भी कोई रिलेशन नहीं। चार में दिया ईमानदारी और संधि, यानी ईमानदारी भद्दा शांति संधि, इसमें भी कोई रिलेशन नहीं। फ्रेंड्स यहाँ पर रिलेशन हमें एक में दिख रहा है, एक में, ऑप्शन एक में, यहाँ पर एक जगह पर दिया है सुंदर, एक जगह पर क्या दिया है सुंदर, और बी के जगह पर दिया है युद्ध, बी के जगह पर दिया है युद्ध। फ्रेंड्स ध्यान से देखिए, सुंदर का भद्दा, सुंदर का भद्दा तो शांति का युद्ध, सीधे उल्टा वर्ड है, सुंदर का भद्दा तो शांति का युद्ध, यानी यही आंसर आपका ऑप्शन वन मिल रहा है।
प्रश्न संख्या इक्यावन आपके सामने स्क्रीन पर कह रहा है कि जिस प्रकार 19 का संबंध 91 से उसी प्रकार 17 का संबंध किससे है। फ्रेंड्स यहाँ पर ए, अब आपको भाषा बनाकर दे दिया है, यानी हम इस तरह से लिख सकते हैं यहाँ पर वापस अगर लिखने का मन हो तब कि जिस तरह से 90 का संबंध 91 से है उसी तरह से 17 का संबंध किससे है। फ्रेंड्स ये पेज हिलने के कारण थोड़ा इधर उधर हो गया। जिस प्रकार 90 का संबंध 91 से है, यहाँ पर रेशियो का साइन चूंकि हम उस तरह से प्रश्न को लिख दिए उसी तरह से, सॉरी फिर से देखिए यहाँ पर घसा गया। कह रहा है कि जिस प्रकार 90 का संबंध किससे है, 91 से, जिस प्रकार 19 का संबंध 91 से है उसी प्रकार 17 का संबंध किससे है। फ्रेंड्स हमने इसको इस तरह से लिख दिया प्रश्न में, उस क्योंकि उस तरह से दिया नहीं था प्रश्न में भाषा बना कर दिया। ध्यान से देखिए कह रहा है कि जिस प्रकार 90 का संबंध 91 से, जिस प्रकार 19 का संबंध 91 से, उसी तरह से 17 का संबंध किससे, 17 का संबंध किससे। फ्रेंड्स ध्यान से देख रहे हैं इस दोनों के बीच रिलेशन क्या है, तो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर कुछ नहीं किया है, बस डिजिट को पलट दिया। यहाँ पर वन नाइन था तो यहाँ पर नाइन वन कर दिया। फ्रेंड्स सेम उसी तरह से आप यहाँ भी कर दे, यहाँ पर वन सेवन है तो सेवन वन कर दिया। आपका आंसर यहाँ पर देखेंगे तो ऑप्शन फोर में आपको दिख रहा है। प्रश्न संख्या बावन आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न है कि जिस प्रकार 17 यानी 17, ए, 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 सीधे बोल सकते हैं कि 17 ratio one thirty six proportion eighteen ratio dash, यानी कहने का मतलब 17 17 और 136 के बीच जो रिलेशन है वही रिलेशन आपको 18 और आपका जो आंसर होने वाला है उसके बीच होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप देखेंगे तो बहुत मजा आएगा इसको देखने से। जैसे यहाँ पर 17 लिखा था तो 136 लिखा है, किस तरह से लिखा है तो आप ध्यान से देखें। जैसे यहाँ पर 17 है, 17 गुने इसी को जोड़ करके 7 1 8, तब जा करके यहाँ पर 136 आया, यानी 17 गुने और इसी के अंक को जोड़ करके फिर गुना कर दिया, यानी सात एक आठ, सत्रह गुने सात एक आठ, सात एक आठ तो सत्रह आठ एक सौ छत्तीस। सेम उसी तरह से यहाँ पर भी आप कर दे अठारह गुने और आठ एक नौ, तो अठारह नौ में क्या होता है आपको टेबल याद होगा तो आप जान रहे हो, अठारह नमा होता है एक सौ बासठ यानी वन सिक्सटी टू, तो आपका आंसर यहाँ पर वन सिक्सटी टू होगा। ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन फाइव आपको आंसर दिख रहा है। प्रश्न संख्या तिरपन आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न है कि जीरो पाँच रेशियो बीस फिर प्रोपोर्शन जीरो छः रेशियो क्वेश्चन मार्क यानी खाली जगह। फ्रेंड्स यहाँ पर सीधे आप किस, इसको पाँच भी बोल सकते हैं, पाँच का बीस लिखा है तो छः का कितना होगा, पाँच का बीस यानी जो रिलेशन इस दोनों के बीच है वही रिलेशन आपको इसके बीच और आपका आंसर जो होगा उसके बीच होना चाहिए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले देखें कि यहाँ पर किया क्या है। यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो ये किया है कि यहाँ पर फाइव था तो फाइव का स्क्वायर करके फाइव को माइनस कर दिया है।
फाइव का स्क्वायर करके और फाइव को माइनस किया है तो ट्वेंटी आ गया। सेम उसी तरह से आप भी कर दे, क्या करें, इस नंबर को स्क्वायर किया और उसी में से इसको खुद घटा लिया। जैसे यहाँ पर फाइव का स्क्वायर किया, फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव और फाइव माइनस किया ट्वेंटी आ गया। सेम यहाँ पर आप वही चीज करें, सिक्स का स्क्वायर करें और उसमें से सिक्स को माइनस कर दे, क्योंकि यहाँ पर सिक्स था इसलिए सिक्स लिया, यहाँ पर फाइव था तो फाइव का स्क्वायर माइनस फाइव और यहाँ पर सिक्स है तो सिक्स का स्क्वायर माइनस सिक्स, तो सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स में से सिक्स जाएगा थर्टी। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपका आंसर यहाँ पर निकल करके आ गया। यानी कहने का मतलब सीधे ये है कि जो रिलेशन इस दोनों के बीच है सेम वही रिलेशन हमको इसके और इसके बीच होना चाहिए। तो इसके बीच तो रिलेशन आपको दिख ही रहा है कि इसका स्क्वायर करके इसी को घटा दिया, यानी फाइव का स्क्वायर करके फाइव को घटा दिया तो बीस आया, ट्वेंटी आया। सेम उसी तरह से आप भी सिक्स को के स्क्वायर में से सिक्स को घटा दिया, आपको यहाँ पर आंसर मिल जाएगा। तो आपका आंसर यहाँ पर थर्टी आ गया है। आंसर देखेंगे तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन थ्री में आपको दिख रहा है। प्रश्न संख्या चौवन आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न दिया है कि एक एक दो यानी वन हंड्रेड ट्वेल्व एक सौ बारह रेशियो चार सौ अड़तालीस प्रोपोर्शन दो सौ इक्कीस रेशियो क्वेश्चन मार्क। फ्रेंड्स यहाँ पर जो रिलेशन आपको इस दोनों के बीच दिखेगा सेम वही रिलेशन आपको इसके बीच और आपका जो आंसर होने वाला उसके बीच निकले। चूंकि आप पढ़ रहे हैं analogy test तो आपको पता है कि analogy test के प्रश्नों को किस तरह से बनाया जाता है। तो बार बार हम इस बात को दोहरा रहे हैं, लेकिन आपको खुद पता होना चाहिए कि इस तरह के प्रश्नों को किस तरह से सॉल्व किया जाए, क्योंकि आपने बहुत सारे प्रश्नों को अभी तक सॉल्व कर चुका है। फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले इस दोनों के बीच रिलेशन देखें, जो रिलेशन आपको दिखता है सेम आप इसके बीच और आपका जो आंसर होने वाला है उसके बीच देख करके अपना आंसर निकाल ले। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो ध्यान से देखने के बाद आपको पता चलेगा, क्या पता चलेगा कि यहाँ पर भी कुछ इंटरेस्टिंग मतलब देखने को नजर आएगा। फ्रेंड्स आपके मन में हुआ है कि किस तरह से हमें दिखाई देता है, तो फ्रेंड्स ये प्रैक्टिस की चीज़ है। आप इस तरह के प्रश्नों को जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना जल्दी आपको दिखाई दे देगा। अब हो सकता है एग्जाम में आपको एक बार में आंसर दिख जाए, एक बार में ही आपको पता चल जाए कि किस तरह से प्रश्नों को सॉल्व किया, हो सकता है नहीं भी दिखे, लेकिन आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आप इस तरह के प्रश्नों को जल्दी से जल्दी सॉल्व कर पाएंगे। क्योंकि हो सकता है इसमें क्या रिलेशन है नहीं है वो तो आपको जितना एक प्रैक्टिस के ऊपर निर्भर करता है। जितना ज़्यादा क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आपका माइंड यहाँ पर काम करेगा कि किस किस तरह से ये प्रश्न मतलब रिलेशन यहाँ पर हो सकता है, और कोई ना कोई रिलेशन आपको यहाँ पर दिख दिख ही जाएगा। यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि ये जो 112 लिखा था ना उसको क्या किया है, तो 112 इसको मल्टीप्लाई कर दिया है, यानी गुना कर दिया है इसके खुद अंकों के योग से, यानी दो एक तीन एक चार। देख रहे हैं आप कि 112 इसको मल्टीप्लाई कर दिया खुद अपने अंकों के योग से, तो दो एक तीन एक चार, तो चार दूना आठ, चार एकम चार और चार, मतलब कि गुना करने का आपको ये नंबर मिल जाएगा। तो आपको पता चल गया इस दोनों के बीच क्या रिलेशन है। सेम इसी तरह से यहाँ पर भी आप दिमाग लगा दें, यानी सेम इसी तरह से आप यहाँ पर करके अपना आंसर निकाल ले। तो टू टू वन है तो टू टू वन इंटू यहाँ पर किससे मल्टीप्लाई करना है, तो इसी के अंकों के जोड़ से, तो दो दो चार एक पाँच, जब मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस का शून्य, पाँच दूना दस ग्यारह, यानी आपको निकल करके ग्यारह सौ पाँच आ जाएगा, जो कि आंसर आप देख रहे हैं ऑप्शन फोर आपको दिख रहा है। तो यहाँ पर आंसर आपका ऑप्शन फोर हो जाएगा। प्रश्न संख्या पचपन आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न है कि छः तीन पाँच सात छः आठ रेशियो आठ छः सात पाँच तीन छः प्रोपोर्शन आठ एक नौ पाँच सात आठ रेशियो क्वेश्चन मार्क। फ्रेंड्स यहाँ पर नंबर थोड़ा बड़ा दे दिया है तो हो सकता है आपको बड़ा नंबर देख करके डर लग गया होगा, लेकिन प्रश्न बहुत ही आसान है। अभी तक जितने भी प्रश्न सॉल्व किए हैं सभी से ये आसान प्रश्न है। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, इस दोनों के बीच रिलेशन देखिए, आप रिलेशन देखेंगे तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कितना आसान क्वेश्चन है। फ्रेंड्स यहाँ पर किया क्या है, चूंकि हमने यहाँ पर पेज पर क्वेश्चन को सीधा ना लिख करके कुछ पार्ट को नीचे लिख दिया, चूंकि लंबा था तो लिखने में प्रॉब्लम हो रहा था, इसलिए हमने इस तरह से लिख लिया। चूंकि आप समझे कि क्वेश्चन यही है, सेम यही क्वेश्चन को इस तरह से यहाँ पर लिखा गया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हो ही रहा है कि आप इस दोनों के बीच रिलेशन देखें और वही सेम उसी तरह से आप इसके बीच और आपका जो आंसर होने वाला उसके बीच रिलेशन देखेंगे। तो यहाँ पर हो ये रहा है कि आप देखेंगे ध्यान से तो ये जो नंबर है ना उसको उल्टा लिख दिया है। सिक्स है पहले तो यहाँ पर लास्ट में सिक्स लिखा है, यहाँ पर थ्री इधर से दूसरा है तो यहाँ इधर से दूसरा है, यहाँ फाइव इधर से तीसरा है तो यहाँ इधर से तीसरा फाइव लिया है, सेवन यहाँ पर इधर से चौथा है तो सेवन इधर से चौथा लिया, सिक्स यहाँ पर इधर से मतलब लास्ट है तो यहाँ इधर एट यहाँ पर सबसे लास्ट है तो एट यहाँ पर। कहने का मतलब कुछ नहीं किया है, ये जो नंबर का सीरीज है यहाँ पर इस तरह से चल रहा था उसको उठा करके सीधे उल्टा इस तरह से कर दिया है, यानी सीधे उलट दिया है, सीधे उलट दिया है। तो आपको भी कुछ नहीं करना है, बस उसी तरह से ये जो नंबर का सीरीज इस तरह से है सेम आपको यहाँ पर इसको सेम उसी तरह से उलट करके लिख देना। जैसे यहाँ पर six three five seven six eight, तो इधर से देख रहे हैं कि six three five seven six eight, same आप भी करें eight one nine five seven eight, तो आप भी यहाँ से करें eight one eight one nine five eight one nine five seven eight, यानी ये जो इस तरह से जा रहा था हमने भी सेम उसी तरह से इसको उलट करके इस तरह से कर दिया। तो फ्रेंड्स आप आंसर देखेंगे तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन फाइव आपको दिखेगा, इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स इसलिए इनमें से कोई नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पर इस तरह का आंसर नहीं है। Eight seven five nine one eight, eight seven five nine one eight seven, चूँकि यहाँ पर ऑप्शन में आंसर आपका नहीं है इसलिए यहाँ पर ऑप्शन फाइव होगा। क्या किया है फिर से एक बार देख ले, चूंकि क्वेश्चन थोड़ा लंबा है जिसके कारण हमें लिखने में प्रॉब्लम। कुछ नहीं किया, ये जो डिजिट का ऑर्डर इस तरह से था ना उसको सीधे उल्टा करके यहाँ पर, जैसे यहाँ पर six three five seven six eight, तो इसको इधर से लिखा है six three five seven six eight, same यहाँ पर वही आप करें eight one nine five seven eight, तो आप भी इधर से करें eight one nine five seven eight, और इस तरह से आपका आंसर यहाँ पर आ गया है। ऑप्शन में नहीं दिया है इसलिए ऑप्शन फाइव आपका आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न संख्या छप्पन आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न है कि दो तीन चार रेशियो ए एट आठ ए का प्रोपोर्शन एक चार तीन रेशियो क्वेश्चन मार्क, यानी कहने का मतलब कि आपको इस तरह से लिख कर दिया है और यहाँ पर एक खाली जगह छोड़ा है। तो आपको सबसे पहले तो आपको पता है कि इस तरह के प्रश्नों को किस तरह से सॉल्व करते हैं। आप इस दोनों के बीच रिलेशन देखिए, जो रिलेशन आपको दिखता है सेम वही रिलेशन आप इसके और अपने आंसर होने वाला उसके बीच देख करके अपना आंसर निकाल ले। तो फ्रेंड सबसे पहले यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ दिखाई देगा। दिखाई ये देगा कि यहाँ पर हो ये रहा है कि क्या किया है, सभी अंकों को जोड़ करके यहाँ पर दो तीन और चार, चार तीन सात और सात दो नौ होता है। इसको जोड़ने के बाद ये जो नौ आया है उसी का स्क्वायर करके आपको यहाँ पर आंसर निकाल दिया है, नाइन नाइन जा एट्टी वन। सेम उसी तरह से आप यहाँ पर भी यही इसी तरह का रिलेशन यहाँ पर लेकर के अपना आंसर निकाले। तो यहाँ पर क्या करें, one plus four plus three कितना हो जाएगा, फोर वन फाइव थ्री एट, और एट का स्क्वायर करेंगे तो एट एट जा सिक्सटी फोर, यानी आपका आंसर सिक्सटी फोर निकल करके आएगा। ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन थ्री आपको आंसर दिख रहा है। प्रश्न संख्या संतावन आपके सामने स्क्रीन पर है। फिर यह प्रश्न आपको पहले की तरह दिया है, यहाँ पर लेटर लिख करके दिया है, तो आपको पता है कि इस तरह के प्रश्नों को किस तरह से सॉल्व किया जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पर प्रश्न है कि X L P ratio C O के proportion M D V ratio question mark, यानी कहने का मतलब कि इसके और इसके बीच जो रिलेशन होगा सेम रिलेशन आप इसके बीच और आपका जो आंसर होने वाला उसके बीच देखे आपको आंसर दिखाई दे देगा। तो फ्रेंड्स इस तरह के प्रश्नों को बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, लेटर के नंबर को लिख लेते हैं ताकि हमके हमें रिलेशन बहुत जल्दी दिख जाए। तो यहाँ पर x का अपना स्थान 24 होता है, आपको पता है, L का 12 होता है और P का 16 होता है, C का 3 होता है, O का 15 होता है, K का 11 होता है, M का 13 होता है, O का 15 होता है और V का 22 होता है। तो फिर ध्यान से देखें हो क्या रहा है, इस दोनों के बीच रिलेशन आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर 24 था तो यहाँ पर 3 लिखा है, 24 था तो यहाँ पर 3। फ्रेंड्स 24 और 3 होता है 27। आप अगर कोडिंग डिकोडिंग पढ़े होंगे तो पता होगा कि जब दो लेटर के स्थानों का योग 27 आ जाए तो वह लेटर एक दूसरे का अपोजिट लेटर कहलाता है। तो आप ध्यान से देखेंगे कि एक्स चौबीस और एक्स तीन है तो चौबीस और तीन सत्ताईस होता है, यानी दोनों का सम सत्ताईस है। तो कहने का मतलब कि यहाँ पर एक्स जो है एक का उल्टा सी है, मतलब एक्स जो लेटर है उसका उल्टा सी है। सेम उसी तरह से आप देखेंगे एल बारह है तो पंद्रह लिखा है और बारह पंद्रह सत्ताईस होता है, तो यानी एल का उल्टा ओ है, एल का अपोजिट लेटर ओ है। सेम उसी तरह से पी को देखेंगे तो पी सोलह है तो के ग्यारह, आपको पता है कि सोलह और ग्यारह सत्ताईस होता है, यानी कह सकते हैं कि लेटर जो पी है उसका अपोजिट लेटर के है।
सेम उसी तरह से यहाँ पर देखें, यहाँ पर अपोजिट लेटर से इसको लिखा गया है तो आप भी इसको अपोजिट लेटर से लिख दिया। अपोजिट लेटर कौन होता है आपको पता है, जब दो लेटर के स्थान का अंक सत्ताईस होता है तो अपोजिट लेटर होता है। तो यहाँ पर अगर एम तेरह देख रहे हैं तो तेरह में कितना जोड़े कि सत्ताईस हो जाए, तो तेरह में चौदह जोड़े तो सत्ताईस हो जाए। चौदह स्थान वाला कौन हो जाएगा, एन हो जाएगा, चौदह स्थान वाला एन होगा, यानी इस तरह से आपका एन निकल कर आएगा। ओ पंद्रह है, पंद्रह में कितना जोड़े कि सत्ताईस आ जाए, तो पंद्रह में बारह जोड़े तो बारह स्थान वाला एल होता है। फिर आप भी देख रहे हैं बाईस, बाईस में कितना जोड़े कि सत्ताईस हो जाए, तो बाईस में पाँच जोड़ेंगे तो सत्ताईस होगा। पाँच स्थान पर ए, कौन आता है, पाँच स्थान पर आता है ए ई। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपका आंसर यहाँ पर निकल करके, सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पर ये ओ नहीं है, ये डी है, ओ के कारण आपका आंसर यहाँ पर नहीं मिल पाया। ओ नहीं है, ये क्या है, डी है। डी आपको पता है कि चार होता है, हमने डी को ओ जैसा लिख दिया था जिसके कारण यहाँ पर आंसर नहीं मतलब मिलने वाला था। तो डी चार होगा, ए, तो डी चार है तो चार में कितना जोड़े कि सत्ताईस हो जाए तो तेईस, और तेईस स्थान वाला कौन होता है, डब्लू होता है, तेईस स्थान वाला डब्लू होता है। और वी बाईस है, बाईस में पाँच तो पाँच स्थान वाला ई, यानी आपका आंसर निकल करके आ गया एन डब्ल्यू ई। आंसर देखेंगे तो ऑप्शन फोर आपको दिख रहा है, क्योंकि हमने डी को ओ समझ लिया था लेकिन ये डी है। प्रश्न संख्या अंठावन आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न है कि श्वेता, प्रश्न क्या है कि Shweta S W E T S Shweta ratio zero पाँच A A proportion S C Y A double S H I S C A A proportion question mark. यानी फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ए श्वेता का जीरो फाइव लिखा है तो एस सी का क्या होगा, कहने का मतलब यही होता है। आपको किस तरह से पता करेंगे, पहले इस दोनों के बीच देखें किस तरह से इसको जीरो फाइव लिखा गया है, सेम उसी तरह से आप इसको और आपका जो आंसर होने वाला उसके बीच रिलेशन देकर के अपना आंसर पता कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हुआ ये है कि ये प्रश्न कुछ अलग है। हर तरह जहाँ कहीं भी लेटर देता था तो हम क्या करते थे, उसके नंबर को लिख लेते थे ताकि हमें दिख जाए, लेकिन यहाँ पर उस तरह से कुछ भी नहीं किया। आप नंबर लिखेंगे तो भी आपको यहाँ पर कोई रिलेशन नहीं दिखेगा। यहाँ पर क्या किया है कि आप देख रहे हैं कि जो श्वेता नाम लिखा गया है ये कितने लेटर से लिखा गया है, तो ये लिखा गया है one two three four five. Shweta जो नाम लिखा गया या कितने लीटर से लिखा गया तो फाइव लीटर से, तो one two three four five, इसलिए इसको जीरो फाइव लिख दिया है। सेम उसी तरह से ये जो एस सी लिखा है यहाँ पर कितने लीटर, लेटर से लिखा है तो one two three four five six, तो आप भी यहाँ पर जीरो सिक्स लिख दे। ये फाइव लेटर से नाम लिखा गया था तो जीरो फाइव लिखा है, ये सिक्स लेटर से नाम लिखा गया तो आप जीरो सिक्स लिखे, यानी आपका आंसर इस तरह से दिख जाएगा। यहाँ पर आप लेटर का नंबर लिखेंगे तो वहाँ उस तरह से आपको रिलेशन नहीं दिखेगा, क्योंकि उस तरह से रिलेशन करके इस क्वेश्चन को दिया ही नहीं गया है। तो आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन टू होगा।
प्रश्न संख्या 59 आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न है कि डक डी यू सी के डक रेशियो 69 फिर proportion west V E S T west ratio question mark. Friends यहाँ पर आपको डक का 69 लिखा है तो वेस्ट का क्या होगा, सीधे जान ले कि आप इस दोनों के बीच जो रिलेशन है सेम उसी तरह से आपको इसके बीच आपका जो आंसर होने वाला है उसके बीच रिलेशन देखना है। फ्रेंड्स यहाँ पर एक क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर भी कुछ रिलेशन आपको दिखेगा। अब क्या हो रहा है प्रश्न बनेगा तो आपको समझ में आ जाएगा। अब आपके मन में होगा कि आपको हो सकता है नहीं दिखे तो हमें कैसे दिखता है। तो फ्रेंड्स ये जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, इस तरह के प्रश्नों को जितना ज़्यादा सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आपको इस तरह के प्रश्नों पर आपका माइंड काम करेगा। तो फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को सॉल्व करें ताकि आपसे एक भी प्रश्न इस तरह का एग्जाम में न छूटे। यहाँ पर देख रहे हैं डी यू सी के एक डक को 69 लिखा है तो वेस्ट को किस तरह से लिखा जाएगा, तो इस दोनों के बीच रिलेशन देखते हैं। इसके लिए हम यहाँ पर सबसे पहले इसके लेटर को लिखते हैं ताकि हमें दिख जाए कि यहाँ पर हो क्या रहा है। डी चार, यू इक्कीस, सी तीन और के ग्यारह। फ्रेंड्स यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो कुछ यहाँ पर अलग कंसेप्ट को अपनाया गया। क्या अपनाया गया है, तो जैसे डी चार है, डी चार है तो यहाँ पर तेईस, यू इक्कीस है तो छः, सी तीन है तो चौबीस और के ग्यारह है तो सोलह। फ्रेंड्स डी चार होता है तो इसके उल्टा जो लेटर आएगा वो तेईस स्थान पर आएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि जब दो लेटर के स्थानों के अंकों का योग सत्ताईस होता है तो उसका एक दूसरे का उल्टा लेटर कहलाता है। तो यहाँ पर डी चार है तो तेईस स्थान पर जो आएगा इसका उल्टा लेटर होगा, यानी क्योंकि तेईस चार सत्ताईस होता है। यू इक्कीस है तो छठवां स्थान पर आएगा इसका उल्टा लेटर, क्योंकि इक्कीस छः सत्ताईस है। सी तीन है तो चौबीसवां लेटर पर इसका उल्टा लेटर आएगा, क्योंकि चौबीस तीन सत्ताईस और के ग्यारह है तो सोलहवां स्थान पर, क्योंकि सोलह और ग्यारह सत्ताईस है। तो हमने इसलिए लिखा है क्योंकि ये जो सिक्सटी नाइन लिखा है इसको जोड़ करके लिखा है, इसको जोड़ करके लिखा है। जब जोड़ेंगे तो आपको सिक्सटी नाइन मिल जाएगा। फ्रेंड्स क्या किया है इस प्रश्न में कि जो लेटर सब है उसके उल्टे लेटर के अंक को लिख लिया। जैसे डी चार है तो इसका उल्टा लेटर का अंक तेईस, यू इक्कीस है तो इसके उल्टा जो लेटर आएगा वो छः स्थान पर आएगा, क्योंकि इक्कीस छः सत्ताईस होता है। सी तीन है तो इसका उल्टा जो लेटर आएगा वो चौबीस स्थान पर, क्योंकि चौबीस तीन सत्ताईस होता है और के ग्यारह है तो उसका लेटर आएगा वो सोलह स्थान पर, क्योंकि सोलह ग्यारह सत्ताईस होता है। और इसको जोड़ करके सिक्सटी नाइन लाया है। क्योंकि देख रहे हैं आपकी छः चार दस छः सोलह तीन उन्नीस का नौ एक बच रहा है, एक एक दो दो चार दो चार दो छः, यानी इस तरह से इसको ला रहे थे। यहाँ पर आप वही करें, बी दो है तो दो का उल्टा पच्चीस स्थान वाला है, क्योंकि पच्चीस दो सत्ताईस, ई पाँच है तो पाँच का उल्टा बाईस स्थान वाला, क्योंकि बाईस पाँच सत्ताईस, एस उन्नीस है तो उन्नीस का उल्टा आठ स्थान वाला, क्योंकि उन्नीस आठ सत्ताईस, टी बीस है तो बीस का उल्टा सात स्थान वाला, और सबको जोड़ दे। जोड़ने के बाद जो आपका अंक आएगा वही यहाँ पर आपका आंसर हो गया। तो जब जोड़ेंगे इसको तो आपका आंसर यहाँ पर 62 आ जाएगा, जो कि आप ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन में यहाँ पर 62 नहीं, यानी आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन 5 होने वाला है, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न संख्या 60 आपके सामने स्क्रीन पर है। प्रश्न है R T V P ratio 19 proportion N X L J ratio question mark. Friends यहाँ पर प्रश्न आपको इस तरह से दिया है और यहाँ पर आपको आंसर निकालना है। तो ये जो है analogy Type-4 का लास्ट प्रश्न है और आप अभी नहीं जान रहे होंगे कि किस तरह से सॉल्व किया जाता है, तो फिर आप सभी वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि ये लास्ट प्रश्न है तो आपको खुद सॉल्व करने आना चाहिए था। अगर आपको आंसर यहाँ पर दिख गया होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। फिर चलिए हम देखते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखेंगे तो क्वेश्चन यहाँ पर R T V P A ratio 19 है, फिर यहाँ पर proportion N X L J N X L J ratio question mark. तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम यहाँ पर इसके लेटर को लिख लेते ताकि हमें दिख जाए कि यहाँ पर हो क्या रहा है। तो आर अठारह है, टी बीस है, वी बाईस है और पी सोलह। यहाँ पर देखेंगे तो एन चौदह है, एन चौदह है, एक्स चौबीस है, एल बारह है और जे दस है। फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो क्या किया है, 19 किस तरह से लाया है, तो इस सभी अंकों को जोड़ करके, और चूंकि चार लेटर था तो चार से भाग दे दिया, यहाँ पर औसत निकाल दिया इसके स्थान के अंकों का। औसत किस तरह से निकलता है आप जानते हैं, मैथ में पढ़े होंगे कि यहाँ पर जितना भी आपको डाटा दिया रहता है उसको जोड़ करके जितना उसका संख्या रहता है उससे भाग दे देते हैं। तो यहाँ पर डाटा 1 2 3 4 है, और उसको 4 से डिवाइड करेंगे। जब 4 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आपको निकल करके आ जाएगा 19, यानी कहने का मतलब ये जो है ये आपको निकल करके आ जाएगा। सेम यही तरीका अपना करके इधर आपको आंसर निकाल लेना है। आपका यहाँ पर डाटा ऊपर में जो आया है इसके स्थान को लेना है, तो 14 प्लस 24 प्लस 12 प्लस 10 बट्टे यहाँ पर भी आपका 4 लेटर है तो 4 से डिवाइड कर दे, आपका यहाँ पर निकल करके आ जाएगा सिक्सटी, सिक्सटी बाई फोर, यानी कटेगा तो 15 आएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पर 15 निकल करके आया। तो फ्रेंड्स आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन 2 में आपको दिख गया होगा। आंसर आपका कहाँ पर, ऑप्शन 2 में। फ्रेंड्स ये जो प्रश्न था analogy test Type-4 का लास्ट प्रश्न था। इसी प्रश्नों के साथ हम analogy test Type-4 के वीडियो का अंत करते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो से analogy test Type-5 के प्रश्नों को लेकर के। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।